हेलो प्यारा बच्चों, आप सभी का मैं हिंदी मीडियम के इस number one channel SHUBHAM CLASSES पर स्वागत करता हूँ, जोरदार स्वागत करता हूँ, बार-बार वेलकम करता हूँ। इसलिए कि अब यहाँ पे जो पढ़ाई हो रही है वो बहुत ही सिलेक्टेड, बहुत ही डायरेक्टेड और इधर उधर की चीज़ें नहीं हम करा रहे हैं, सीधे उन प्रश्नों को हल कर रहे हैं जो कि सीधे आपके बोर्ड एग्जाम में आने के चांसेस 99% हैं। उन्हीं सवालों को हम डिस्कस कर रहे हैं। एक मिनट भी आपका समय ज़ाया नहीं कर रहे हैं क्योंकि बहुत ही क्रूशियल टाइम चल रहा है। अगर आप 30 मिनट देखते हैं तो आपको करीब 4-5 क्वेश्चन, 5-6 क्वेश्चन हम करा देते हैं, साथ में कॉन्सेप्ट फार्मूले में। आज देखिए भौकाल सीरीज का नाम हमने चेंज कर दिया है, इसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज आज 20वां दिन है और आज का टॉपिक है बच्चा समाकलन। ठीक है, समाकलन की फरमाइश बहुत बच्चों की थी कि समाकलन में सर डाउट बहुत ज़्यादा है, उसमें समझने में प्रॉब्लम होता है। अवकलन तो अच्छे खासा क्लियर करा दिए आप, लेकिन समाकलन में थोड़ा सा मेहनत कर दीजिए। समाकलन को भी हम क्या करेंगे, आपके दिमाग में फिट कर देंगे, लेकिन आपको एक काम करना है कि आखिरी तक वीडियो को देखना है। ठीक है, बीच में कब क्या चीज़ें बता दी जाती हैं जो बार-बार यूज होता है वो हम नहीं कह सकते हैं कि हाँ 20वें मिनट 25वें मिनट में ये बात हम बताने वाले हूँ, कभी भी आ सकता है। इसलिए चीज़ों को आप देखिए तो पूरा देखिए, अदरवाइज मत देखिए। ठीक है, आधा अधूरा ज्ञान वही दिक्कत होता है। देखिए समाकलन में दो हिस्सा बचा, अनिश्चित समाकलन और निश्चित समाकलन। सबसे पहले हम अनिश्चित समाकलन सीखेंगे और उन्हीं सवालों को हल करेंगे जो बोर्ड एग्जाम में आते हैं, आने के चांसेस ज़्यादा है। एक प्रतिस्थापन विधि द्वारा समाकलन होता है, आंशिक भिन्नों में वियोजित करके, और खंडशः समाकलन इंटीग्रेशन बाय पार्ट। ठीक है, सब्स्टिट्यूशन मेथड, पार्शियल फ्रैक्शन और इंटीग्रेशन बाय पार्ट, तीन मेथड हैं हमारे अनिश्चित समाकलन को हल करने का, इंडिफिनिट इंटीग्रेशन। ठीक है, आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला बच्चा।
दोस्तों अगर आपका सपना 2021 के जेईई मेंस के एग्जाम को क्लियर करना है तो अनअकैडमी आपके लिए एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं। अनअकैडमी आपके लिए लेकर आए Unacademy all India mock test, जिसमें लाखों की संख्या में स्टूडेंट इनरोल कर। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, अगर अभी तक आपने इनरोल नहीं किया है तो ये 14 फरवरी को आप इनरोल कर सकते हैं। ये दोपहर 2 से 5 बजे तक होगा और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। जैसे ही आप इनरोल पर क्लिक करोगे, सिर्फ वहाँ पर एक कोड मांगेगा, आप SHUBHAM@12 यूज़ करोगे, आप बिल्कुल फ्री में इनरोल कर सकते हो। और जैसे ही ये टेस्ट खत्म होता है आपको कंप्लीट वीडियो सॉल्यूशन हर क्वेश्चन के मिल जाएंगे। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, प्रिपरेशन के साथ साथ आप स्कॉलरशिप भी जीत सकते हो 1 लाख तक के। अगर आप रैंक 1 से 200 के बीच में आते हो तो आपको प्राइस भी मिलेगा, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। और टेस्ट का फॉर्मेट क्या रहेगा, 60 मिनट में 21 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने रहेंगे और 3 सेक्शन पीसीएम से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और एक और अनाउंसमेंट है, अगर आप अनअकैडमी का कोई भी प्लस कोर्स लेना चाहते हो तो ये 28 फरवरी तक ले लो, क्योंकि उसके बाद आपको डिस्काउंट नहीं मिलेगा। ये 28 फरवरी तक 10% आपको डिस्काउंट मिलेगा। सिर्फ आपको कोड यूज़ करना है SHUBHAM@12। तो जितने भी स्टूडेंट कोई भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, ये 28 फरवरी से पहले आप ले लेना, क्योंकि उसके बाद आपको कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलेगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को।
जो भौकाल Series का नाम था उसको हमने कन्वर्ट कर दिया महत्वपूर्ण प्रश्नों की Series. इसमें देखिए जो बच्चे शुरुआत से जुड़े हैं उनको तो समझ में आ रहा है कि भौकाल Series क्या है। पूरे चैप्टर नंबर वन से लेके पूरे चैप्टर का हम क्या कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं। लेकिन जो बच्चे बिल्कुल नए हैं तो उनको समझ में ही नहीं आएगा कि आखिर में क्या है। अगर महत्वपूर्ण प्रश्नों की Series रहेगी तो वो समझ आएंगे कि हाँ ये चीज़ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेक्शन है, तो इसलिए इसका नाम चेंज किया गया। जो बच्चे एकदम नए हैं, जो पहली बार जुड़े हैं, उनके लिए जुगाड़ किया गया। जो पहले से हैं कोई खैर कोई बात नहीं। चलिए आइए सबसे पहले समाकलन के कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, कुछ रूल्स, नियम सीख जाते हैं। उसके बाद समाकलन किया कैसे जाता है, समाकलन का सिंबल्स क्या होता है और समाकलन के करने के जो नए नए तरीके हैं इस पर भी विचार करेंगे। आपका 10-12 दिन दीजिए और बहुत बढ़िया तैयारी हम करवा देंगे अगर मुझ पर भरोसा है। वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करिएगा। 500 लाइक और 500 लाइक से कम कभी नहीं होना चाहिए। और साथ में अब जो है भौकाल Series का नाम महत्वपूर्ण प्रश्नों की Series कर दिया गया है और इसमें एक नंबर, दो नंबर और पाँच नंबर, दस नंबर के भी सवाल कराए जाते हैं, पूरा मिक्स है, ठीक है। चलिए तो कुछ फार्मूले सबसे पहले हम लिख देते हैं यहाँ पे, तब आपको समझ में आएगा। चलिए यहाँ पे कुछ समाकलन के फार्मूले कैसे तैयार किए जाएंगे और ये समाकलन के फार्मूले कैसे अवकलन के फार्मूले के हेल्प से तैयार किए जाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए हम बार-बार बोलते हैं बच्चों से कि भैया एक दस रुपये की आप कॉपी रख लीजिए, उस पर आप फार्मूले हमेशा लिखा करिए। जिस दिन हम फार्मूले बताएं उसी दिन कॉपी में नोट कर लिया करिए। चैप्टर वाइज चीज़ें चल रही हैं, ऐसा नहीं कि हम चैप्टर वन को पढ़ाते हैं फिर उसके बाद चैप्टर नाइन, फिर ऐसे अट रैंडम, ऐसे तो है नहीं। क्लियर हुआ? देखिए सबसे पहले अवकलन का जो फार्मूला होता है x के पावर n का, n आगे आ जाता है और एक पावर कम हो जाता है। जबकि समाकलन का अगर करना हो, देखिए ये सिंबल समाकलन का है और dx ये बताता है कि x के सापेक्ष समाकलन करना है, वेरिएबल x के सापेक्ष। क्लियर हुआ? इसमें क्या होता है, एक पावर बढ़ जाता है और ये जो चीज होता है उसी से यहाँ पे डिवाइड हो जाता है। क्लियर हुआ? सबसे पहला फार्मूला समाकलन का है। दूसरा फार्मूला क्या होता है, साइन एक्स का जो अवकलन होता है, डिफ्रेंशिएशन होता है बच्चा, कॉस एक्स होता है। तो यहाँ पे जो कॉस एक्स का समाकलन होगा, ये ध्यान दीजिएगा, कॉस एक्स का जो समाकलन होगा यहाँ पे साइन एक्स होगा। क्लियर हुआ? तीसरा फार्मूला देखिए, ये डेरिवेटिव और, डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन एक दूसरे के क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं। ये चीज मोटी मोटा ये बात समझना है। यहाँ पे कॉस एक्स का जो अवकलन बच्चा है माइनस, माइनस साइन एक्स है, तो यहाँ पे अगर आपको साइन एक्स का समाकलन अगर आपको पता करना है तो ये माइनस यहाँ पे चिपका देंगे, ये हो जाएगा माइनस कॉस एक्स।
अवकलन में सी से शुरू होने वाले जो भी हैं, जो कॉस एक्स है, कॉट एक्स है, कोसेक एक्स है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है। अवकलन की बात हम कर रहे हैं। क्लियर हुआ? यहाँ पे देखिए साइन एक्स का जो समाकलन होता है माइनस कॉस एक्स होता है। चौथा फार्मूला देखिए यहाँ पे, अगर टेन एक्स का आपको समाकलन पूछा जाए तो ये डायरेक्ट फार्मूला आपको नहीं मिलेगा, आपको सेक स्क्वायर एक्स का, ठीक है, सेक स्क्वायर एक्स कहीं पे दिख जाए तो उसका समाकलन हो जाएगा टेन एक्स, क्योंकि टेन एक्स का अवकलन सेक स्क्वायर एक्स होता है, तो सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बच्चा, टेन एक्स। ये फार्मूले एक बार अगर दिमाग में बैठ जाए तो समाकलन बहुत ईजी है, ठीक है। ये तेरह चौदह फार्मूले शुरुआत के एकदम आने चाहिए, तभी आपको प्रतिस्थापन विधि सब्स्टिट्यूशन मेथड बिल्कुल क्लियर होगा। वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करिए और बताइए कि हाँ सर समाकलन हमको रिवाइज कराइए, क्योंकि समाकलन में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है, डाउट्स रहते हैं, थोड़ा कठिन भी है कंपेयर टू डिफ्रेंसिएशन अवकलन की तुलना में। देखिए कॉट एक्स का जो अवकलन है कोसेक स्क्वायर एक्स है, तो कोसेक स्क्वायर एक्स का जो समाकलन होगा बच्चा cosec square x into d x, ये माइनस इसके साथ चिपका देंगे, यहाँ पे हो जाएगा माइनस कॉट एक्स, ठीक है। तो समाकलन का फार्मूला आपको तैयार तभी हो जाएगा। सेक एक्स का जो अवकलन होता है sec x into tan x होता है, तो सेक एक्स का समाकलन यहाँ पे नहीं होगा, समाकलन हो गया sec x into tan x का, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन का फार्मूला भी लगे हाथ आपको यहाँ पे तैयार हो गया sec x into tan x into d x, इसका जो समाकलन होगा बच्चा सेक एक्स, हर जगह सी लग जाता है, ठीक है, इंटीग्रेशन ऑफ कॉन्स्टेंट बोलते हैं। आपके बुक में पहले ही पेज पे दूसरे पेज पे लिखा हुआ है फार्मूला, पेज नंबर 307, जो बुक हमारा पार्ट सेकेंड है। क्लियर हुआ? सब कुछ क्लियर है, कोई इसमें डाउट? कोसेक एक्स का जो अवकलन है होता है minus cosec into cot x, तो cosec x into cot x का जो समाकलन हो जाएगा, फार्मूला नंबर सेवन देखिए, ठीक है, अपने कॉपी में लिखिए, उसके बाद हम सारे रूल पे चलते हैं। इंटू डी एक्स, यहाँ पे हो जाएगा माइनस कोसेक एक्स, ये माइनस यहाँ शिफ्ट कर दिए। ई के पावर एक्स का अवकलन ई के पावर एक्स होता है बच्चा, तो ई के पावर एक्स का समाकलन भी ई के पावर एक्स ही होता है। सबसे आसान ही होता है, चाहे अवकलन की बात करें चाहे समाकलन की बात करें। लॉग एक्स का अवकलन क्या होता है, वन बाई एक्स। एक बार ऑडियो वीडियो देख लेते हैं, सब कुछ सही आ रहा है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों की Series हमने नाम चेंज कर दिया है ताकि आपको इसमें बिल्कुल क्लियर रहे कि जो 30 दिन है सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का है ये Series, ठीक है। तो यहाँ पे जो समाकलन होगा बच्चा, ठीक है, ये वन बाई एक्स का अगर हम समाकलन पूछें तो ये हो जाएगा लॉग एक्स। फार्मूला देखिए तैयार करने का तरीका, यहाँ पे हमेशा इंटीग्रेशन ऑफ कांस्टेंट बना रहेगा। क्लियर हुआ, इसमें कोई शक संदेह नहीं। ए के पावर एक्स का जो इंटीग्रेशन है, ठीक है, ए के power x into log x है, क्लियर हुआ। तो दसवां है, अगर ए के power x into d x है तो ए के पावर एक्स यहाँ पे हो जाएगा ए के power x a log a divide हो जाता है। ये थोड़ा सा अलग है फार्मूला, बहुत कम पूछा जाता है ये, ठीक है। अभी भी इन सारे फार्मूले में अभी हम मेंशन कर देंगे कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक है, कहाँ से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, किस फार्मूले पे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, ये चीज़ दिमाग में रखिएगा। ग्यारहवां देखिए, यहाँ पे वन अपान में under root one minus x square कहीं पे दिख जाए, क्योंकि साइन इनवर्स एक्स का जो अवकलन होता है वन अपान में under root one minus x square होता है, इसका जो समाकलन हो जाएगा बच्चा, ठीक है, साइन इनवर्स एक्स का समाकलन नहीं होगा, अब समाकलन होगा वन अपान में under root one minus x square का समाकलन साइन इनवर्स एक्स होगा, ठीक है। बारहवां फार्मूला देख लीजिए, अगर ये माइनस हो जाए यहाँ पे, क्लियर हुआ, इंटू डी एक्स, ये क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स एक्स, ठीक है। देखिए ये फार्मूला, ये फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होता है, ग्यारहवां और तेरहवां। टेन इनवर्स एक्स का अवकलन जो होता है वन अपान में वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो वन अपान में वन प्लस एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन बच्चा हो जाएगा, ठीक है, वन अपान में one plus x square into d x, इसका जो इंटीग्रेशन हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा प्लस सी, ठीक है, ये चीज़ हो गया। तो ये है कुछ बेसिक्स फार्मूले आपके बुक में दिए हैं, प्लीज़ आप सभी जाकर नोट करिए। ये इसमें से भी जो है ये फार्मूला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंटीग्रेशन का। वन बाई एक्स का जो समाकलन होता है लॉग एक्स होता है, क्योंकि लॉग एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है, अवकलन होता है, वो वन बाई एक्स होता है, तो वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन, ये भी फार्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आ, ये भी फार्मूला इंपॉर्टेंट है समाकलन का, ठीक है। उसके बाद ये भी इंपॉर्टेंट है, टेन एक्स का अवकलन सेक स्क्वायर एक्स, तो सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन टेन एक्स। तो ये मुख्य मुख्य फार्मूले हैं। उसके बाद हम सीधे चलते हैं कुछ रूल्स पे और उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, ठीक है। कॉन्सेप्ट भी हमें सीखना है, सिर्फ और सिर्फ सवालों को हम हल करें तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि सवाल तो बदले जा सकते हैं बोर्ड एग्जाम में। वीडियो पसंद आ रहा है ना, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, बहुत बच्चे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत तबीयत खुश हो जा रही है कि चलिए भाई हाँ, मेरे पढ़ाए हुए से आपको एक बच्चा भी लाभान्वित होता है, उसका फ़ायदा उठाता है, तो मुझे बहुत खुशी होती है, ठीक है। चलिए कुछ रूल्स, कुछ फार्मूले, कुछ कॉन्सेप्ट और हम बता देते हैं, उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं। चलिए समाकलन से रिलेटेड कुछ रूल्स हैं जो हर जगहों पे लगेंगे, पूरे समाकलन के दौरान लगेंगे बच्चा, तो इसको सीखना बहुत ज़रूरी है। छोटी सी बातें हैं वो तुरंत दिमाग में बैठ जाएंगी। अगर आप किसी फंक्शन का इंटीग्रेशन कर रहे हैं, यहाँ पे एफ एक्स लिखा है और ये इंटू डी एक्स लिखा है, तो डी एक्स ये बताता है एक्स के सापेक्ष करना है, और एफ एक्स क्या है, फंक्शन है। क्या फंक्शन, जिसका हमें इंटीग्रेशन करना है। देखिए अगर किसी फंक्शन का इंटीग्रेशन आप कर रहे हैं एक्स के सापेक्ष और तुरंत उसके पीछे उसी का अवकलन कर दीजिए, तो ले दे के हमारा जो यहाँ पे फंक्शन होगा वही चीज़ आता है। देखिए मोटी मोटा ये समझिए कि इंटीग्रेशन मतलब जोड़ना और d y by d x मतलब घटाना। तो किसी चीज़ में अगर आप जितना जोड़ते हैं उतना घटा देते हैं तो रिजल्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जो है वही आ जाता है। ठीक है, यहाँ पे कोई फंक्शन है उसके साथ कोई एक हमारा अदिश संख्या मल्टीप्लाई है, कोई कांस्टेंट नंबर मल्टीप्लाई है, तो उसका इंटीग्रेशन में कोई रोल नहीं होता है, वो कायदे से बाहर मल्टीप्लाई हो जाता है के इंटू, ठीक है। जैसे हम बात करें एग्जाम्पल की हम बात कर लेते हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे फोर ई के power x into d x है, ठीक है, तो फोर कांस्टेंट है, इसका इंटीग्रेशन का कोई रोल नहीं रहेगा क्योंकि इंटीग्रेशन में वही पार्टिसिपेट करेगा जो एक्स का फंक्शन होगा, क्योंकि यहाँ पे इंटीग्रेशन करना है एक्स के सापेक्ष, तो जो जिसमें एक्स वाले टर्म होंगे वही इंटीग्रेशन का, इंटीग्रेशन में रोल निभाएगा। ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स होता है, यहाँ पे सी हमेशा लगाना पड़ेगा। समझ में आया? जैसे हम यहाँ पे बात करें, हमें इंटीग्रेशन करना है x x square into d x, ये फंक्शन है, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है, लेकिन बग, इसके बगलिए में कोई d y by d x लिख दिया, इसका आंसर सिंपली एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यानी ये यहाँ पे जो फंक्शन है, किसी फंक्शन का इंटीग्रेशन करिए तुरंत उसके पीछे चिपका दीजिए d y by d x, यानी कि ना इंटीग्रेशन हुआ ना डिफ्रेंसिएशन हुआ, फंक्शन ज्यों का त्यों आ जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए, अगर फंक्शन सम के रूप में होता है, यहाँ पे फंक्शन अलग है, यहाँ पे फंक्शन अलग है, इन दोनों को जोड़ के हमें एक से सापेक्ष समाकलन करना हो, या अलग अलग फंक्शन का आप क्या करिए, समाकलन निकाल लीजिए, आंसर आपका सेम रहेगा। ऐसा अवकलन में भी होता है। जैसे हम बात करें, यहाँ पे है sine x plus cos x, मान लीजिए ई के पावर एक्स है, ठीक है, sine x into d x. देखिए साइन एक्स प्लस ई के पावर एक्स, ये कभी ज़िंदगी में जोड़ने वाले टर्म है ही नहीं, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, ये कभी जुड़ेंगे ही नहीं। तो जुड़ेंगे नहीं तो कैसे समाकलन होगा? तो इसका आप अलग करिए, इसका अलग कर दीजिए, ठीक है। तो साइन एक्स का ई के, यहाँ पे sine x into d x, clear हुआ? छोटी छोटी चीज़ें हैं, तुरंत हो जाएंगी, परेशान होने। साइन एक्स का अवकलन क्या, समाकलन, साइन एक्स का समाकलन माइनस कॉस एक्स होता है, बहुत ज़्यादा लोग गलत करते हैं बच्चा। ई के पावर एक्स का समाकलन ई के पावर एक्स प्लस सी, ठीक है। अब देखिए एक समाकलन करना है k into f x plus t into g x, यहाँ पे टी है, टी मतलब कोई स्केलर नंबर है, अदिश संख्या है, तो ये सिंपल क्या है, के हमारा बाहर आ जाएगा, यहाँ पे f x into g x होगा, टी बाहर आ जाएगा, यहाँ पे g x into d x होगा। क्लियर हुआ? ये चीज़ हुआ। तो ये सहूलियत है, अगर यहाँ पे सवालों को जब हम करेंगे तो वहाँ पे कहीं दिखेगा तो ऐसा हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। अब आइए सीधे हम सवालों पे चलते हैं, सीधे इंपॉर्टेंट सवालों पे हम चलेंगे। क्लियर हुआ? वो भी समाकलन के, और कोशिश करेंगे कि आपको अच्छे क्वेश्चन कराया जाए।
चलिए पहला क्वेश्चन हम समाकलन का करते हैं बच्चा। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारा लिखा है कि under root x plus one upon में अंडर रूट एक्स का प्रति अवकलज बताइए। आप सबसे बड़ी समस्या है कि आप अवकलज करना जानते थे यानी अवकलन, समाकलन का नाम सुने थे, लेकिन प्रति अवकलज क्या है भाई? तो देखिए अवकलन को इंग्लिश में बोलते हैं डेरिवेटिव, क्लियर हुआ? और इस इसका जो उल्टा होता है एंटी डेरिवेटिव यानी integration, anti derivative, anti derivatives, ठीक है, ये चीज़ है। तो एंटी डेरिवेटिव यानी प्रति अवकलज जब भी पूछा जाए, इसका मतलब है कि इस फंक्शन का हमें क्या करना है बच्चा, समाकलन करना है। ये एक नंबर में कई बार पूछा गया है, अब बहुत बच्चों को समझ में नहीं आता है कि पूछ क्या रहा है। तो प्रति अवकलज पूछा जाए तो यानी कि फंक्शन का समाकलन करना है। अब देख लीजिए एक नंबर आपका हो गया, ये अंडर रूट एक्स हुआ, ये plus one by under root x into d x, ये चीज़ करना है। ये हमारा एफ एक्स है, यही फंक्शन है, यही फंक्शनवा है जिसका हमें एक्स के सापेक्ष समाकलन करना है बच्चा। समझ में आया? चीज़ें देखिए घुमा दिया यहाँ पे। तो हमको पता है कि जब फंक्शन यहाँ पे आई लिख देते हैं, आई फॉर इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन बोले तो समाकलन। अंडर रूट एक्स वीडियो पसंद आ रहा है, देखिए फंक्शन सम के रूप में है, इसका अलग अवकलन कर लीजिए और इसका अलग कर दीजिए। अवकलन नहीं बच्चा, समाकलन, one by under root x. समाकलन नहीं, अवकलन चल रहा था काफ़ी दिन से ना, तो अवकलन अवकलन करते करते दिमाग में अवकलन फिट हो गया है। क्लियर हुआ? तीस दिन देना है आपको, मात्र तीस दिन। जो बच्चे दिए हैं उनकी बहुत बढ़िया तैयारी हो रही होगी, वो खुद अच्छा फील कर रहे होंगे अंदर से। मैथमेटिक्स से जो हवा है, जो डर है, वो कहीं ना कहीं धीरे धीरे आप क्या कर देना उसको निष्क्रिय कर देना। और पेपर में मैथ के एक ही दिन का गैप है, तो ये मत कभी सोचिएगा कि चलो उसी गैप में हम पढ़ लेंगे, पूरे जीवन में नहीं हो पाएगा। अंडर रूट एक्स का समाकलन देखिए कैसे होगा। अंडर रूट एक्स को लिख सकते हैं क्या, एक्स के power one by two into d x. ये जो चीज़ है लिख सकते हैं अंडर रूट एक्स को एक्स के पावर वन बाई टू, ऊपर ले जाएंगे क्या हो जाएगा, एक्स के power minus one by two, और एक्स के पावर एन वाला रूल लगेगा बच्चा, ठीक है, एक्स के पावर एन वाला रूल क्या होता है, ये हो जाएगा एक्स के पावर प्लस वन, ये क्या होगा one by two plus one three by two, वो उससे क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। क्लियर हुआ? यहाँ पे भी वही रूल लगेगा, पावर वाला, एक पावर बढ़ जाता है, जो होता है वही डिवाइड हो जाता है। यहाँ पे minus one by two plus one करेंगे, ये हो जाएगा वन बाई टू, और लास्ट में एक सी। थ्री बाई टू है, टू ऊपर जाएगा, बहुत आसान है ये टू बाई थ्री। मेन जो चीज़ था यहाँ पे बताना कि प्रति अवकलज क्या होता है, एंटी डेरिवेटिव, एंटी डेरिवेटिव बोले तो समाकलन, ठीक है। एक्स के पावर क्या हो जाएगा ये थ्री बाई टू, अरे वन बाई टू और वन को जोड़ पाएंगे कभी अपने जीवन काल में, आधा और आधा मिल, एक और आधा मिलके क्या हो जाते हैं डेढ़। क्लियर हुआ? ये एक्स के power minus one by two है प्लस वन, तो हो जाएगा x के power one by two, clear हुआ? ये वन बाई टू है, ऊपर चला जाएगा, ठीक है, टू प्लस सी। तो फाइनली हमारा इंटीग्रेशन हुआ टू बाई थ्री एक्स के power three by two plus two under root x plus c. अब चीज देखिए, इस सवाल को करने से ये फायदा हुआ, बहुत जगहों पे अंडर रूट एक्स मिलेगा, one by under root x मिलेगा, तो उसका समाकलन याद कर लीजिए। अंडर रूट एक्स का टू बाई थ्री एक्स के पावर थ्री बाई टू, ठीक है, जो पावर रहेगा यहाँ पे पलट देना है, और one by under root x का जो होता है टू अंडर रूट एक्स होता है, ठीक है। इसको कैसे याद करना है, देखिए जो d y by d x होता है अंडर रूट एक्स का क्या होता है, one by two under root x, clear हुआ? अंडर रूट एक्स का जो अवकलन होता है one by two under root x होता है, तो one by under root x का जो समाकलन हो जाएगा टू के इधर भेज देंगे तो टू अंडर रूट एक्स हो जाएगा। चलिए ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा कुछ फार्मूले बेस्ड क्वेश्चन कर दिया जाए ताकि एक बेसिक आइडिया हमारे दिमाग में बैठ जाए। दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चा, थोड़ा सा आज हम इजी क्वेश्चन करते हैं, एक थोड़ा सा माइंड सेटअप हम एक होता ना कि बेस तैयार कर रहे हैं इंटीग्रेशन का। कल से हम प्रतिस्थापन विधि, आंशिक भिन्न और उससे रिलेटेड क्वेश्चन कराएंगे, कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन, कुछ तगड़े क्वेश्चन, क्योंकि ये रिवीजन भी हो रहा है, साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हो रहे हैं, ठीक है। अगर हम बात करें कि वन माइनस साइन एक्स अपान में cos square x into d x, हमें समाकलन बताना है। ये बताता है कि समाकलन करना है और ये बताता है कि इसके सापेक्ष करना है। चूँकि फंक्शन हमारा एक्स का है तो एक्स के सापेक्ष ही तो समाकलन होगा, जैसे अवकलन में होता था। चलिए, अंश बटा में हर का ऐसा कुछ रूल नहीं बताया गया है, क्लियर है? देखिएगा यहाँ पे आप d y by d x आप you by we जानते हैं, यानी अवकलन जब फंक्शन हमारा अंश बटा में हर के रूप में होता है, कैसे होता है? नीचे वाला फंक्शन जो कहते हैं पहले ऊपर का अवकलन होता है d y by d x of u, ठीक है, फिर माइनस you जो कहते हैं d v by d x, ठीक है। अवकलन भी दिमाग में एकदम रेंगते रहना चाहिए, ये चीज़ होता है। लेकिन अंश बटा में हर का फंक्शन इंटीग्रेशन का कोई ऐसा रूल हमें नहीं बताया गया, या हमने नहीं बताया, होता भी नहीं है, ठीक है। हर हाल में आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा जो आपको फार्मूले बताए गए हैं शुरुआत में तेरह चौदह, उसी फॉर्म में, ठीक है। देखिए कैसे होगा, ये फंक्शन है कॉस स्क्वायर एक्स है, अलग अलग डिवाइड हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं होना चाहिए। वन अपान में cos square x minus sine x अपान में यहाँ पे हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, क्लियर हुआ, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अलग अलग डिवाइड कर दिए हैं। अब कोई सोचेगा ये कैसे हो गया, अगर x minus y by z है, आप चाहें तो अलग अलग डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। बाद में एलसीएम लेंगे तो वही चीज़ आ जाएगा, कर दिए हमने। One by cos square x क्या होता है बच्चा, सेक स्क्वायर एक्स होता है, ठीक है। Cos x one by cos x sec x होता है, चूंकि स्क्वायर है तो सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए।
देखिए यहाँ से साइन एक्स अपान में कॉस स्क्वायर एक्स है तो cos x into cos x लिखेंगे। साइन एक्स देखिएगा एक बार हम क्लियर कर देते हैं, साइन एक्स इसको लिख दीजिए कॉस एक्स इंटू इसको लिख दीजिए कॉस एक्स, ठीक है, पूरे के बाहर डी एक्स है, यहाँ पे समझिएगा। साइन एक्स अपान में कॉस एक्स टेन एक्स होता है और कॉस एक्स को ऊपर ले जाएंगे सेक एक्स हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। थोड़ा सा मैथमेटिक्स में वीडियो पसंद आ रहा है एकदम लाइक करिए, फटाफट लाइक करिए, सभी लोग जितने लाइक देख रहे हैं लाइक करने में कंजूसी मत करिए, जिस दिन हम कंजूसी कर देंगे बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। हमारी भी तबीयत ख़राब होती है, हर चीज़ होता है, लेकिन मैं रेगुलर वीडियो आपको प्रोवाइड करता हूँ हर हाल में। तो थोड़ा सा मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि आप मेरा एहसान मानिए, पर छोटा सा रिक्वेस्ट ही हम करते हैं। किसी को किसी का हाथ पकड़ के आके तो कहते नहीं कि चलो लाइक का बटन दबाओ, पसंद आए तो लाइक करिएगा। साइन एक्स अपान में कॉस एक्स क्या हो जाएगा, टेन एक्स, ये कॉस एक्स ऊपर चला जाएगा तो sec x into tan x, ठीक है। चाहे आप टेन एक्स को पहले लिख दीजिए चाहे सेक एक्स को, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मल्टीप्लाई है। क्लियर हुआ, इंटू डी एक्स। आप इसका समाकलन आप जानते हैं और इसका समाकलन जानते हैं, कैसे जानते हैं? टेन एक्स का जो अवकलन होता है सेक स्क्वायर एक्स होता है, और तो सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन चूंकि फंक्शन सब्सट्रैक्शन के रूप में है, घटाने के रूप में, इसका अलग करिए और इसका अलग करिए। समझ में आया? समझ में आया? बहुत बढ़िया। सेक स्क्वायर एक्स इसका समाकलन क्या हो जाएगा बच्चा, ठीक है, टेन एक्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि टेन एक्स का अवकलन सेक स्क्वायर एक्स होता है, तो सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन। चलिए इसका समाकलन क्या होगा, सेक एक्स का समाकलन अवकलन जो होता है sec x into tan x होता है, तो sec x into tan x का जो समाकलन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सेक एक्स हो जाएगा। लास्ट में बाबा जी का प्रसाद लगाना जरूरी है, ये प्लस सी, सी आप वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं, ठीक है, सी फॉर कांस्टेंट है। क्लियर हुआ? तो ये हमारा इंटीग्रेशन हुआ। तो बार बार अगर आपको फंक्शन दिया हो तो आप हमेशा कन्वर्ट करके आप जो फार्मूला जानते हैं, जो रूल जानते हैं, उसी पर आपको लाना पड़ेगा हर बार, ठीक है, तभी क्या है इंटीग्रेशन आप कर पाएंगे। क्लियर हुआ? प्रतिस्थापन विधि आपको बहुत ज़्यादा यूज़ करना है इंटीग्रेशन में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है प्रतिस्थापन विधि, क्योंकि प्रतिस्थापन विधि का सवाल हर जगहों पे वो यूज होता रहता है। Integration substitution method, integration by substitution method, प्रतिस्थापन विधि। और कुछ क्वेश्चन करिए तगड़े वाले ताकि आपको क्लियर हो जाए सारी चीज़ें। चलिए तीसरा और चौथा क्वेश्चन और हम करा देते हैं आज। समझ रहे हैं ना, एक बेसिक क्लास है कह सकते हैं, बहुत अगर हार्ड क्वेश्चन भी करा दें सीधे तो नहीं आएगा। हार्ड क्वेश्चन हम लोग करेंगे, ये सवाल भी एक नंबर में दो नंबर में पूछे गए हैं, तो थोड़ा सा एक आइडिया क्रिएट हो जाए, जनरेट हो जाए। देखिए अगर ये कॉस एक्स होता तो सिंपली इसका समाकलन जो है साइन एक्स हो जाता, अगर ये साइन एक्स होता तो इसका समाकलन माइनस कॉस एक्स हो जाता है, लेकिन ऐसा तो है नहीं। देखिए इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो आप फार्मूला जानते हैं उसी फॉर्म में। क्लियर हुआ? और एक चीज़ और हम बता देते हैं, इसमें देखिए कभी भी अगर मान लीजिए करना हो ये कॉस टू एक्स आ जाए, क्लियर हुआ, अभी हम बताएंगे प्रतिस्थापन विधि में भी है ये। तो इसमें क्या करते हैं, अगर कॉस एक्स होता तो इसका समाकलन सिंपली साइन एक्स हो जाता, लेकिन यहाँ पे टू एक्स है तो होता क्या है कि इसको टू एक्स को पहले एक्स समझ के ही करते हैं। कॉस एक्स का समाकलन क्या हो जाता है बच्चा, साइन टू एक्स, ठीक है, साइन इसको एक्स समझ के है तो कॉस एक्स होता है तो साइन एक्स हो जाता है, यानी टू एक्स। तो यहाँ पे जो चीज़ होता है इसका अवकलन कर देते हैं, टू एक्स का अवकलन क्या होगा, टू होगा, और उससे हम क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। जबकि अवकलन में क्या करते हैं, चेन रूल, वो क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। समझ में आया, एकदम एक दूसरे के विरोधी है ये अवकलन और समाकलन। क्लियर हुआ। अभी हम इसका डिस्कशन करेंगे, ये प्रतिस्थापन विधि का तरीका है। क्लियर हुआ। अब देखिए हम चूंकि एक फार्मूला देखिए गिरगिट फार्मूला हम बार बार बोलते हैं कॉस टू एक्स, ये बहुत ज़्यादा रंग बदलता है, two cos square x minus one, ठीक है। एक फार्मूला और होता है किसका, इसी का, वन माइनस में टू साइन स्क्वायर एक्स। इसके दो फार्मूले और होते हैं, कॉस टू एक्स अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरह से यूज होता है, तो मैं गारंटी नहीं ले सकता हूँ कि कौन। तो यहाँ से कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकाली, माइनस वन है, इसको इधर लाएंगे, ये क्या हो जाएगा one plus cos two x, ये टू मल्टीप्लाई है, इसको डिवाइड कर दीजिए, यानी कॉस स्क्वायर एक्स। यानी जो कॉस स्क्वायर एक्स है वो कुछ नहीं है, one plus cos two x by two है। अगर कॉस स्क्वायर एक्स का समाकलन करना है तो इसका मतलब है कि one plus cos two x by two का समाकलन करना है। क्लियर हुआ, क्योंकि ये वैल्यू इसके बराबर ही है, ठीक है, और इसका समाकलन हो जाएगा one plus cos two x by two का। क्लियर हुआ, तो यही चीज़ बताना था हमें। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। ये हो जाएगा, इसको पहले लिखना पड़ेगा one plus cos two x by two, ठीक है, इंटू डी एक्स। चलिए भैया अब इसका समाकलन हो जाएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करना, सब्सक्राइब, शेयर सब एकदम करते रहिए फटाफट। दो महीने बच्चे हैं ले देके, बहुत ध्यान से पढ़ना है बच्चा। देखिए टू का कोई काम नहीं है, ऊपर से वन तो कॉमन हमेशा ही होता है, one one plus cos two x into d x, बहुत आसान है, ठीक है। वन बाई टू बाहर ही रहेगा, वन का समाकलन हो जाएगा, ठीक है, वन का समाकलन बच्चा हो जाएगा एक्स, ठीक है। अब सोचेंगे वन का समाकलन एक्स कैसे हो गया, देखिए वन को one into d x, clear हुआ। वन को लिख सकते हैं क्या, इसको समझ लीजिएगा, एक्स के power zero into d x, और ये वाला जो रूल लगेगा पावर वाला कि जितना होता है ये चीज़, ठीक है।
पावर बढ़ जाता है एक और जो होता है वही डिवाइड हो जाता है। एक्स के पावर जीरो प्लस वन है तो बोलिए एक्स जीरो में वन जोड़ पाएंगे अपने जीवन काल में, वन ही तो आएगा, plus one plus c, finally one का जो इंटीग्रेशन हो गया एक्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अब कॉस टू एक्स का हो जाएगा, अभी अभी हम बताए हैं कि इसको sine two x by two, ठीक है, प्लस सी हो गया। चलिए इसको नोट डाउन करिए, next question sine square x का करिए। चलिए इसी टाइप का एक क्वेश्चन और है, sine square x into d x. देखिए इजी क्वेश्चन करा रहे हैं, थोड़ा सा आप कंफर्टेबल फील करें, ताकि पहले ही जैसे क्या है ना, पहले ही बम दाग देंगे, बड़ा वाला क्वेश्चन लगा देंगे तो दिक्कत हो जाएगा। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप हम लोग दस दिन में समाकलन और समाकलन के अनुप्रयोग और अवकल समीकरण को बहुत अच्छे से करेंगे। आपको कन्फ्यूज़न होने ही नहीं देंगे, बशर्ते आप पूरा आखिरी वीडियो देखिएगा। और जो बच्चे बहुत परेशान हैं कि क्या करें, कहाँ से पढ़ें, कैसे क्या करें, तो मैं बता रहा हूँ कि ये जो भौकाल Series है, अगर इतना भी आप कवर करते हैं तीस दिनों का, डे वन से day two, day three, day four, day five, आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक है। सवाल अगर घुमाते फिराते हुए हैं तब भी लग जाएंगे, इतना मेरा दावा है। देखिए साइन स्क्वायर एक्स का इसका समाकलन कैसे होगा, ठीक है, इसको समझिएगा। यहाँ पे साइन स्क्वायर एक्स फिर कॉस टू एक्स का फार्मूला लगेगा, ये बहुत जगहों पे आएगा। तो कॉस टू एक्स का अभी भी फार्मूला बताया था, तो क्या होता है one minus two sine square x, ठीक है। तो यहाँ से साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। टू साइन स्क्वायर एक्स को इधर भेज दीजिए ताकि माइनस है तो प्लस हो जाए, तो टू साइन स्क्वायर एक्स यहाँ पे वन, कॉस टू एक्स को इधर ले जाइए तो माइनस कॉस टू एक्स, ये टू इधर मल्टीप्लाई क्या कर रहा है भाई, इधर भेज देते हैं, ये डिवाइड करने लगा, हो गया। तो साइन स्क्वायर एक्स जो हट जाएगा one minus cos two x by two से हट जाएगा, यानी कि इसका समाकलन करने का मतलब है कि one minus cos two x by two into d x, इसका समाकलन करिए। क्यों ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि ये जो है इसके बराबर ही है, तो अगर इसका समाकलन करना है तो इसी का कर दीजिए क्योंकि ये बराबर है। नीचे से टू निकाल दीजिए, ऊपर से वन हमेशा होता है, यहाँ पे ये one minus cos two x into d x. कितने बेवकूफ़ तो ऐसे हैं, अगर वन ऊपर से निकालें तो ये वाला वन निकाल के बाहर कर देंगे और यहाँ पे कर देंगे जीरो। अरे कॉमन यहाँ पे वन हमेशा होता है, ठीक है, नीचे टू से वन हर एक नंबर में क्या होता है, कॉमन होता है वन इस्ट, चाहे जहां से ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा वन बाई टू, वन का समाकलन अभी भी बताए हैं एक्स, कॉस टू एक्स, ये माइनस तो रहेगा ही क्योंकि पहले वाला माइनस है। कॉस टू ए, अगर कॉस एक्स होता तो सिंपली साइन एक्स हो जाता, लेकिन क्या होगा उसको एक्स समझ करेंगे साइन टू एक्स हो जाएगा, और टू एक्स का अवकलन करेंगे तो टू आएगा, जो आता है अवकलन करके उसको क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। ये हमारा आपका आंसर हुआ। तो छोटे-छोटे क्वेश्चन से हम समाकलन का एक बहुत अच्छा बेस तैयार कर देंगे, जिससे पहले जो जितने फार्मूले हैं सब पहले तैयार हो जाएं। उसके बाद हम क्या करेंगे, कुछ आ, कल से प्रतिस्थापन विधि का सवाल हम लोग करेंगे, ठीक है। जैसे हम बात करें कुछ और क्वेश्चन की बात करते हैं, आ, हमने सारे क्वेश्चन कराए हुए हैं। आप समाकलन का सेक्शन जाके अगर अभी भी आप एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल किए हैं तो आप बहुत बड़े दुविधा में हैं, बहुत बड़े संकट की स्थिति में हैं, और उसको उबारने का काम जो है SHUBHAM CLASSES ऐप कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे चीज़ें बहुत सिस्टमेटिक वे में हैं। जैसे आप सोचें कि हमें समाकलन पढ़ना है, अब क्या है यूट्यूब पे आपने सर्च किया समाकलन, बहुत अलग अलग चैनल पढ़ाने वाले हैं। अब ये नहीं पता चलेगा कि 7.1 का कौन है, 7.2 का कौन है, 7.3 एक्सरसाइज कौन है। तो SHUBHAM CLASSES ऐप इंस्टॉल करने से एक फ़ायदा है, अपने मोबाइल से इंस्टॉल कर लीजिए, जो कर लिए बहुत बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है, उनको फ़ायदा मिल रहा होगा। SHUBHAM CLASSES ऐप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से एक लाख से अधिक छात्र डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई यहाँ से कर रहे हैं। यहाँ पे सबसे नीचे जाएंगे तो दो सेक्शन इस तरह से बना है, एक टेंथ क्लास का फ्री वीडियो का सेक्शन है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फ्री वीडियो है ये, इसका कोई कॉस्ट नहीं है, ठीक है। ये ट्वेल्थ क्लास का है यहाँ पे, ठीक है, ये भी फ्री वीडियो है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, जैसे इस पर क्लिक करेंगे वैसे मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, हिंदी, इंग्लिश सबका सब्जेक्ट आएगा, फिजिक्स का भी आएगा। उस पर आप मैथमेटिक्स वाले पे क्लिक करेंगे तो आपको पूरे चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आपको चैप्टर वन पढ़ना है रिलेशन फंक्शन, तो lecture one, lecture two, lecture four, इस तरह से सीक्वेंस वाइज ये फ़ायदा है। अगर अभी भी आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं, टेलीग्राम पे आप जुड़ जाइए, SHUBHAM CLASSES सर्च करिए, आठ हज़ार से ज़्यादा बच्चे ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। वहाँ पे क्या फ़ायदा है कि कोई भी चीज़ नोटिफिकेशन वहाँ पे भेजा जाता है ताकि आपको मिल सके, ठीक है। कोई भी सूचना हो तो उसके माध्यम से एक ये सारी चीज़ें होनी चाहिए आप, और जो अनावश्यक एप्लीकेशन हटा दीजिए, बर्बाद हो जाएंगे आप। इस बार को, इस बात को हम बार बार बोल रहे हैं, ठीक है। चलिए कल हम कुछ और क्वेश्चन करेंगे समाकलन का, और इसका नाम चेंज कर दिया गया, सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज जियो की आज बीसवां दिन था, हमने आज समाकलन शुरू कर दिया था। समाकलन के फार्मूले, समाकलन के रूल, समाकलन के कुछ क्वेश्चन हमने कराए, आपको ज़रूर समझ में आए होंगे क्योंकि ऐसा कुछ इसमें था ही नहीं, ठीक, बहुत बेसिक चीज़ें हमने यूज़ किया है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही मेरे प्यारे बच्चों। कल हम समाकलन के ताबड़तोड़ दस पंद्रह क्वेश्चन कराएंगे जो कि एकदम दिमाग हिला देने वाले होंगे और बोर्ड के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आज के लिए बस इतना ही, कल मिलते हैं ज़बरदस्त वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।